हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का June 2022 के Question Paper को सॉल्व करने वाले हैं। जब हम Question Paper की बात करते हैं तो Question Paper सॉल्व करने का बेनिफिट होता क्या है, तो यहाँ पे चार बेनिफिट निकल कर आते हैं। जो सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि जब हम किसी भी Question Paper को सॉल्व करते हैं तो उस क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किस तरह से Exam में पुटअप किया जा रहा है, वो हमें समझ में आता है। जब हमें एक क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आ जाता है कि इस तरीके से क्वेश्चन है, तो हमें ये भी समझ में आता है कि इसका आंसर हम ये लिख सकते हैं। कई बार प्रॉब्लम क्या होती है कि क्वेश्चन पूछता कुछ और है, हम आंसर कुछ और लिख कर आते हैं, फिर हमें नंबर मिलते नहीं है। ठीक है, तो हमें क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आता है ज़्यादा से ज़्यादा Question Paper सॉल्व करने के बाद में। दूसरा चीज़ हमें समझ में क्या आता है कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसका एक लिस्ट बनता चला जाता है कि भैया ये वाला जो क्वेश्चन है ना बार बार आ रहा है, ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, इस चैप्टर के अंदर में से ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, हमें ये भी समझ में आ जाता है। तीसरी चीज़ हमें ये समझ में आता है कि एक रिपीटेड क्वेश्चन का लिस्ट कि किस कौन सा क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है और कौन से क्वेश्चन का आगे भी रिपीट होने के चांसेस है Exam के अंदर में, ये भी हमें समझ में आ जाता है। तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है। चौथा जो सबसे ज़रूरी चीज़ होता है आंसर राइटिंग प्रैक्टिस। अगर हम मान लो Question Paper को सॉल्व कर रहे हैं तो सॉल्व करने का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि रफली हमने स्टडी कर लिया कि अच्छा अच्छा इसका आंसर ये बनना है, इस तरह से नहीं होना चाहिए। नॉर्मली हमें आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करना चाहिए। और लास्ट की अगर आप एक महीने के अंदर में बात करूँ कि एक महीने के अंदर में क्या पढ़ूँ, तो एक महीने के अंदर में यही होता है कि आप कितना अच्छे से आप कितना ज़्यादा Question Paper को सॉल्व करते हो, कितना ज़्यादा आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते हो। क्योंकि जब आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते हो तो आपको कई सारी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। सबसे बड़ा टाइम चीज़ क्या होता है आपका टाइमिंग, कि आप किस तरह से टाइम मैनेजमेंट करते हो आंसर राइटिंग करते समय, वो सबसे बड़ा चीज़ होता है। दूसरा क्या होता है कि आपका नंबर का टारगेट, ठीक है, आपका टारगेट क्या होना चाहिए कि ठीक है कितने नंबर आने चाहिए Exam के अंदर में, वो दूसरा चीज़ होता है। तीसरा क्या होता है आपका परफेक्शनेस, कि आप कितने परफेक्ट हो आंसर लिखने में, कितने अच्छे तरीके से आप एडॉप्ट कर पा रहे हो क्वेश्चन को, उसका आंसर एक्सप्लेन कर पा रहे हो। ये तीन चीज़ें आंसर राइटिंग के अंदर में मिलती हैं, और भी मिलती तो बहुत कुछ है, पर मेनली हमें तीन चीज़ों के ऊपर में फोकस करना चाहिए। टाइमिंग, ठीक है, टाइमिंग हो गया, आपका टारगेट हो गया, और आपका कितना आप अच्छी तरह से परफेक्ट तरीके से आप आंसर को एक्सप्लेन कर पा रहे हो, ठीक है, वो चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे आंसर राइटिंग भी बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम बात क्या करेंगे, तो हम June 2022 के Question Paper को सॉल्व करेंगे, साथ साथ जानेंगे कि किस तरह से हम आंसर को एक्सप्लेन कर सकते हैं, टारगेट कितने का हमें बनाना चाहिए एक आंसर को एक्सप्लेन करते समय, लिखते समय, ठीक है, इन सब चीज़ों के ऊपर में बात करेंगे। और यहाँ पे एक रिक्वेस्ट रहेगा सभी व्यूअर्स से जो भी हमें इस समय देख रहे हैं, तो मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे The e nub channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको और भी वीडियोज़ के बेनिफिट मिल सके। एंड अगर आप Ma History के अंदर में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो The e nub के ऊपर में लास्ट फाइव ईयर के Question Paper की वीडियोस डली हुई है सभी सब्जेक्ट की जो एमए के हैं, MHI 01 से लेकर MHI 010 तक के। आप उन प्लेलिस्ट के अंदर में जाइए, उनके उन वीडियोस को जरूर देखें। उन वीडियोस को देखने के लिए आपको The e nub का फिफ्टी नाइन रुपीज़ का एक मेंबरशिप लेना पड़ेगा, जिसके बाद आप उन वीडियोस को देख पाएंगे। तो उस मेंबरशिप को लेने के बाद वीडियोस को जरूर देखें।
उससे आप ये गारंटी ले सकते हो मेरा कि ऑलमोस्ट 90% जो आपका syllabus है वो कवर हो जाएगा। और मेरी बात पे आप बिलीव क्यों करोगे कि भैया जो झूठ बोल सकता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ लेने के लिए, तो आप डायरेक्टली करना क्या है, कमेंट बॉक्स में जाना है, वहाँ पे आप देखोगे ना जब 500-600 कमेंट्स हैं, उनके अंदर में से जो बच्चों ने क्या बोला है, क्या एक्सपीरियंस रहा है उनका, तो आपको समझ में आएगा कि क्या वैल्यू Question Paper की होती है। और ऑलमोस्ट आप फाइव ईयर्स के Question Paper को सॉल्व करते हो तो 90% आपका syllabus ऑटोमेटिक क्लियर हो जाता है और अच्छे नंबर ला सकते हो आप। चलिए हम अपना टॉपिक पे आते हैं और Question Paper को थोड़ा सा समझते हैं, then we will start our solving question paper. देखो question paper MHI 10 का है, सिंपल सा Question Paper है, June 2022 का है। आपका बुक का नाम हो गया urbanisation in India, जिसके अंदर में हम बात करते हैं कि भारत के अंदर में नगरीकरण व्यवस्था किस प्रकार की थी, किस प्रकार का शुरुआत हुआ नगरीकरण व्यवस्था। ऐसा तो है नहीं कि आज मैं दिल्ली में रह रहा हूँ तो बड़े-बड़े स्काई राइज बिल्डिंग्स हैं तो पहले भी थे, ऐसा तो है नहीं। धीरे धीरे करके बने ना। जिस कॉलोनी में मैं रह रहा हूँ वहाँ पे आज बहुत सारे मकान बन गए, तो उस, उस समय पहले स्टार्टिंग में जब मेरा घर बना था तो वहाँ पे आसपास में खेती होती थी, पर अब धीरे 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 करते करते यहाँ पे मकान बनते चले गए। ठीक है, तो ये प्रोसेस क्या रहा, किस प्रकार से बना, ठीक है, उस प्रोसेस को हम यहाँ पे भारत के नगरीकरण व्यवस्था के अंदर में पढ़ते हैं, इस पूरे बुक के अंदर में पढ़ते हैं। ये जो Question Paper होने वाला है तीन घंटे का होने वाला है, आपको सॉल्व करने के लिए सौ नंबर का पेपर आता है और एक क्वेश्चन का जो होता है बीस नंबर का होता है। जब आप एक क्वेश्चन बीस नंबर का सॉल्व करते हो तो आपको जो टारगेट लेके चलना है वो सिक्सटीन प्लस का टारगेट लेके चलना है कि कम से कम अगर नंबर मिलता है तो सिक्सटीन मिले, और ज़्यादा तो मिले तो फिर तो बेस्ट ही है, पर सिक्सटीन प्लस से कम नंबर मिलना मतलब बेकार। ठीक है, तो सिक्सटी प्लस का आप टारगेट लेके चलते हो सिक्सटीन प्लस का, तो आप ये कह सकते हो कि आपके सिक्सटी सेवेंटी के करीब में ना आपका नंबर बनता है, लास्ट में परसेंटेज जो बनेगा ऑलमोस्ट सेवेंटी पार कर जाता है अगर सिक्सटी प्लस के हिसाब से आपके नंबर सभी क्वेश्चन के अंदर में मिलता है सिक्सटीन प्लस के हिसाब से। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ का जो बेशक आपको सबसे ज़्यादा चीज़ ध्यान रखना है कि इस पूरे Question Paper के अंदर में जब आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो आपको ये चीज़ ध्यान के रख के चलना है कि आप जो भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो पाँच सौ वर्ड के अंदर में ही आपका सॉल्व किया जाना चाहिए, जो पूरा Question Paper के अंदर में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाली है। मैं हर बार जब भी Question Paper सॉल्व करवाता हूँ तो इस चीज़ के बारे में जरूर हाईलाइट करता हूँ, तो आपको इस चीज़ को माइंड में अपने रखकर चलना है। चलिए हम अपना Question Paper को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। हमारा पहला क्वेश्चन आता है कि नगरीय इतिहास क्या है, जो नगर के इतिहास होते हैं वो क्या है, और नगरीय रूपों में आधुनिकता के मध्य संबंधों की चर्चा कीजिए। अब देखो नगर का रूप किस प्रकार का है और आज के समय में जो मॉडर्न सोसाइटी है, जो मॉडर्न कल्चर है, मॉडर्न स्ट्रक्चर है, उसके बीच में किस तरह का रिलेशन बनता है, नगर का मॉडर्न कल्चर के अंदर में किस तरह का रिलेशन बनता है, मॉडर्नाइजेशन के अंदर में किस तरह का रिलेशन बनता है, उसके बारे में यहाँ पे तो क्वेश्चन बनता है। नॉर्मली बीस नंबर का क्वेश्चन है तो दो पार्ट में क्वेश्चन पूछा गया तो मतलब दस दस नंबर दोनों पार्ट के मिलने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम समझते हैं नगरीय इतिहास होता क्या है। तो नगरीय इतिहास मतलब एक तरह का ग्रामीण से जो नगर के अंदर में जो पलायन हुआ, जो जनसंख्या एक जगह से दूसरी जगह आकर रहने शुरू करी, ठीक है, तो उसको हम नगरीय इतिहास कहते हैं। जब उसके बारे में बताते हैं कि बहुत सारे लोग बिहार छोड़कर दिल्ली में आ गए, तो दिल्ली ने विकसित किया ना, तो किस तरह से विकसित हुआ, क्या प्रक्रिया रही, तो जब हम उसके बारे में बात करते हैं, उसके बारे में किसी को बताते हैं, तो वो क्या कहलाता है, नगरीय इतिहास कहलाता है। ठीक है, जब भी हम हिस्ट्री के अंदर में कोई टॉपिक पढ़ते हैं और कई बार कंप्लेन रहता है बच्चों का कि मुझे याद नहीं रहता टॉपिक को कैसे मैं याद रखूँ, तो आप सबसे मेन चीज़ क्या करा करो, अपने आसपास की सोसाइटी से उस क्वेश्चन को जोड़कर देखा करो। अपने आप आपके माइंड में एक मूवी बनना चाहिए कि हाँ ये चीज़ ऐसे हो रही है, ये चीज़ तो मेरे पास में भी हुआ था, ये तो मैंने भी देखा था, इस तरह का आपके माइंड में चलना चाहिए। Then you can get your ideas about that question, you can create your own film about that question and solve easily. ठीक है, समझ में आता है। चलिए हम आगे बात करते हैं। जब हम नगरीय इतिहास की बात करते हैं तो नगरीय इतिहास के अंदर में क्या आता है, ग्राम ग्रामीण से जो नगर क्षेत्र के अंदर में जो जनसंख्या का पलायन हुआ, ठीक है, उसको इंडिकेट करता है कि किस तरह से गांव से, ठीक है, एक गांव से ग्रामीण क्षेत्र से, ठीक है, एक गांव से किस तरह से जो शहर के अंदर में जनसंख्या का पलायन हुआ। ठीक है, एक पलायन मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होना, पलायन होना। ग्रामीण जगत में जो एक प्रकार का बसावट है उसका जन्म किस प्रकार से हो रहा है, ठीक है, ग्रामीण जगत से मतलब शहर के अंदर में किस तरह से बसावट का जन्म हो रहा है। देखो आप दिल्ली में रह रहे हो या मैं दिल्ली में रह रहा हूँ, मेरे घर के आसपास में जितने भी लोग रहते हैं ना, कोई बिहार का है, कोई यूपी का है, कोई मध्य प्रदेश का है, कोई राजस्थान का है, तो कि यहाँ पे पैदा थोड़ा ना हुआ, क्योंकि उनका जन्म स्थान कहीं ना कहीं वहाँ का था, वो किसी न किसी तरीके से यहाँ पर आकर रहने लगे। ठीक है, तो किस तरह से उनका जन्म हुआ, किस तरह का उस बसावट का जन्म हुआ, ये डिपेंड करता है, वो दिखाता है नगरीय इतिहास को। ठीक है, नगरीय इतिहास के अध्ययन करते समय हम तीन चीज़ों का ध्यान रखते हैं। कौन कौन सी चीज़ों से स्टडी करते हैं, तो हम करते हैं न्याय संगत, जो न्यायिक संगत संस्थागत होती है उनके बारे में हम स्टडी करते हैं कि किस तरह से जस्टिस दिया जा रहा है, किस तरह से जस्टिस देने के लिए जो सोसाइटी के अंदर में अलग अलग स्ट्रक्चर्स बनाए गए वो डिफाइन करती है नगरीय इतिहास को। ठीक है, जनसंख्या की किस तरह से जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन आ रहा है, जो पॉपुलेशन है वो किस तरह से परिवर्तित हो रहा है वो डिफाइन करती है। सांस्कृतिक प्रक्रिया, जो अलग अलग तरह का कल्चर है वो भी डिफाइन करती है नगरीय इतिहास को। ठीक है, समझ में आता है। तो तीन तरह से हम नगरीय इतिहास को पढ़ पाते हैं, न्यायिक संस्थागत से, ठीक है, न्यायिक संस्थागत जो होती है उनके थ्रू हम पढ़ सकते हैं, किसी भी तरह का जो जस्टिफिकेशन हुआ, कोई जस्टिस न्याय देने की प्रक्रिया हुई, उसके थ्रू हम पढ़ते हैं। जनसंख्या के द्वारा कि कौन सा पॉपुलेशन किस तरह से पलायन किया, कितना बढ़ा, कितना अप्स डाउन आया पॉपुलेशन के अंदर में, उसके थ्रू हमें पता चलता है। और तीसरा चीज़ क्या रहता है, सांस्कृतिक प्रक्रिया के द्वारा। अब मान लो मैं बिहार से हूँ तो हम यहाँ पे छठ पूजा मनाते हैं, बाकी फेस्टिवल मनाते हैं, तो जो फल फ्रूट होता है, जो प्रसाद होता है, जो अपना कल्चर होता है, हम बाकियों के साथ भी सेलिब्रेट करते हैं एक फैमिली मेम्बर की तरह अपनी गली के अंदर में। वहीं पर कोई और दूसरे कहीं कहीं का है, कोई एम पी का है, कोई कश्मीर का है, कोई कुछ का है, ठीक है, तो वो अपना जो फूड होता है, अपना जो फेस्टिवल होता है, वो हमारे साथ सेलिब्रेट करता है। तो वहाँ पे क्या होता है, सांस्कृतिक तालमेल भी नगर के अंदर में देखने के लिए मिलती है, तो जिसके थ्रू हमें नगरीय प्रक्रिया, नगरीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक और स्थानिक जो स्थानिक प्रणाली होती है उनकी खोज के बारे, उनकी खोज से हमें पता चलता है नगरीय इतिहास के बारे में। अगर आप किसी के आर्थिक इतिहास को पढ़ते हो, किसी के राजनीतिक इतिहास को पढ़ते हो, सामाजिक स्थिति को जानते हो, स्थानिक प्रणाली की स्थिति को जानते हो, तो आप क्या करते हो, वहाँ के नगरीय इतिहास को जानने की कोशिश करते हो। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे जब हम बात करते हैं कि नगरीय रूपों के अंदर में आधुनिकता के मध्य संबंधों की जब हम चर्चा करते हैं कि किस प्रकार से रहा, तो यहाँ पे एक सम, एक चीज समझ के चलो कि दिल्ली सरकार की जलापूर्ति, जो जल की किस तरह से आपूर्ति होती थी, किस तरह से जलों की पूर्ति की जाती थी, आज के समय में भी दिल्ली सरकार जो ना हमारे सर जी की जो सरकार है केजरीवाल की, वो भी दिल्ली की जल की जल को लेकर रोती रहती है कि यार पानी हरियाणा नहीं दे रहा, यूपी नहीं दे रहा, ठीक है, पंजाब पानी नहीं दे रहा, इस तरह से रोता रहता है, ठीक है, ये नॉर्मल बात है। आपने बहुत टाइम से देखा नहीं होगा, पर स्टार्टिंग के अगर कुछ वीडियोस देखोगे तो उसमें रोते हुए दिख जाएंगे कि वो जल के लिए रो रहे हैं। रीजन क्या है, तो भाई लोग क्या है, पलायन करते जा रहे हैं दिल्ली के अंदर में, जनसंख्या बढ़ती जा रही है, डिमांड बढ़ता जा रहा है, सप्लाई आगे से कम है, ठीक है, हमारे पास उतने रिसोर्स नहीं है कि हम उनको कलेक्ट कर सके, तो जिसके कारण से क्या होता है, पानी की जो उपलब्धता है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है और जो डिमांड है, सप्लाई है, डिमांड बढ़ती जा रही है सप्लाई के मुकाबले में। तो ये चीज़ें हमें देखने के लिए, फेस करने के लिए मिलती है। बट हम ये आज के कंडीशन की बात नहीं करने वाले इस क्वेश्चन के अंदर में। सेम कंडीशन आप जब पुराने इतिहास को स्टडी करते हो, नगरीय इतिहास को स्टडी करते हो, तो भी हमें समझने के लिए मिलता है कि जब राजा महाराजा थे, मुगल काल चल रहा था या जो भी दूसरा का शासन था, तो यहाँ पे ये देखा गया कि दिल्ली की जलापूर्ति क्या थी, नदियों के दूर दूर नदियों के ऊपर निर्भर थी, ठीक है, अलग अलग नदियों से पानी लाया जाता था जिसके थ्रू दिल्ली की जलापूर्ति की जाती थी, ठीक है। उसके लिए जलापूर्ति करने के लिए क्या था, यमुना नदी पर निर्भरता दिल्ली की बनाई गई, ठीक है। दिल्ली की निर्भरता ज्यादातर क्या थी, यमुना नदी के ऊपर में थी। और दिल्ली के द्वारा जो विभिन्न क्षेत्रों में जल बंटवारा किया जाता था किस प्रकार से होता था, इसके बारे में हमें यहाँ पे समझ में आता है। आधुनिकता के संबंध कहने का मतलब क्या कि हम किस तरह से नगरीय इतिहास को मॉडर्न मॉडर्न कंडीशंस के साथ में पढ़ते हैं, किस तरह से मॉडर्न कंडीशंस के साथ में देखते हैं। तो जैसे जल आपूर्ति के लिए क्या था, अलग अलग तरह के कूप बनाए गए, ठीक है, कुएं बनाए गए, ठीक है, किस तरह से उसको डील किया गया, नगरीय इतिहास को, स्ट्रक्चर को सही स्वरूप देने के लिए, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। किस तरह से रिलेशन रहा वहाँ पे हम इसके बारे में बात करते हैं। अन्य क्षेत्र तथा दिल्ली के बीच संपदा का बंटवारा, किस तरह से बंटवारा किया जाता है कि संपदा का जो रिसोर्सेस है, प्राकृतिक रिसोर्स है, ठीक है, प्राकृतिक संसाधन है, किस तरह से बांटा गया कि भैया पानी पे किसी एक का तो अधिकार नहीं है ना, तो यूपी वाले भी पियेंगे, दिल्ली वाले भी पियेंगे, तो इस तरह की जो चीज़ें की गई वहाँ पे नगरीय रूपों के अंदर में आधुनिकता के मध्य संबंधों की व्याख्या करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे नॉर्मल सिंपल सा ये आंसर आप लिख सकते हो और अच्छे नंबर मिल जाते हैं। आप कई सारे बच्चे जो होंगे ना, इतना वीडियो देखने के बाद वो सोच रहे होंगे कि सर आपने स्टार्टिंग के तो पाँच सात मिनट आपने गवाया, ठीक है, हमारा वेस्ट किया, और उसके बाद में इस क्वेश्चन के अंदर वो उतना नहीं बताया आपने कि जिससे अच्छे नंबर मिल सके। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि यहाँ पे सिर्फ हम Question Paper को डिस्कस कर रहे हैं जिससे आपको समझ में आए कि एक क्वेश्चन के अंदर में बनता क्या है, क्या पूछ क्या रहा है, जिससे आपको समझ में आए कि अच्छा इस क्वेश्चन के अंदर में यही आंसर लिखना था, यही लिखना था क्या, इसको फिर तो मैं ईजिली लिख सकता हूँ, ये आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। और अगर आप एमए के स्टूडेंट हो तो आपको डिटेल में एक एक चीज़ बताने की जरूरत नहीं कि 500 वर्ड के अंदर में ये चीज़ लिखना है। अगर थोड़ा सा भी आपको हाथ पकड़ा रहे हैं ना तो आप खुद सर पे चढ़ने लायक हो और खुद सर पे चढ़ सकते हो, इतना होना चाहिए कैपेसिटी आपके अंदर में। तो मैंने आपको थोड़ा सा स्टार्टिंग बताया कि इस तरीके से क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर सकते हो और आप अच्छे से लिख सकते हो, सोलह नंबर मिल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अच्छे नंबर के लिए हम तैयारी करते हैं।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते तो अगला क्वेश्चन हमारा आता है सेकंड क्वेश्चन, जहां पे हम बात करते हैं हड़प्पाई नगर में घरेलू और गैर घरेलू संस्थानों का प्रयोग का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब देखो कई बार क्या होता है, हम पढ़ लेते हैं कि घरेलू और गैर घरेलू क्या है, पर यहाँ पे जो क्वेश्चन है, जैसे यहाँ पे लिख दिया आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, वहाँ पे कुछ और कह, कह देता है, ठीक है, विवेकात्मक परीक्षण कीजिए। अब बोलेगा विवेकात्मक परीक्षण क्या होता है, बोलता है विवेक मतलब क्या, दिमाग से, तो दिमाग से क्या परीक्षण करना है, और आलोचनात्मक परीक्षण में क्या बिना दिमाग के परीक्षण करना था, ऐसा कुछ नहीं है भाई। वहाँ पे क्वेश्चन का आंसर दोनों का सेम बनना है, बस क्वेश्चन पूछने का पैटर्न है जो है वो थोड़ा सा चेंज कराता है करता है। और जब हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं तो हमें यही चीज़ समझ में आता है। अब देखो घरेलू और गैर घरेलू होता क्या है, सबसे पहले तो ये समझो, जिसके बाद आपको समझ में आएगा कि हड़प्पा नगर के अंदर में घरेलू और गैर घरेलू स्थान है क्या। तो घरेलू स्थान की बात करते हैं तो घरों में जो खुले स्थान होते हैं, जैसे आंगन, ठीक है, घर के अंदर में आंगन छोड़ा जाता था, दिल्ली वैली के अंदर में तो आंगन जैसी चीज़ें मिलने के लिए, देखने के लिए नहीं मिलती है। तो पुराने समय में गाँव के अंदर में क्या होता था, जो घर बनाए जाते थे घर के बीच में आंगन छोड़ा जाता था। जैसे मान लो ये चारों तरफ से रूम है ऐसे, तो ये बीच में ये गेट है, तो ये जो बीच का जगह होता था उसको आंगन बोलते थे, जहाँ पे लोग बैठा करते थे, खेला करते थे, जो भी ये चीज़ें करते थे, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको घरेलू स्थान के अंदर में काउंट करते हैं। चारों ओर इसके क्या होता था, कमरे बने होते थे, रूम्स बने होते थे। कमरे भी दो प्रकार के हुआ करते थे घरेलू के अंदर में, जिसमें एक कमरे को हम परागमन कहते हैं। क्या कहते हैं, परागमन, ठीक है, परागमन, ठीक है, परागमन। और दूसरा क्या होता है, अंतस्थ कहते हैं उसको, दूसरे को अंतस्थ कहते हैं, अन, ठीक है, ये अंतस्थ दूसरे को कहा जाता है। परागमन क्या होता है, तो परागमन में क्या होता है, एक से अधिक द्वार होते हैं, जो गेट होते हैं ना, एक से ज्यादा डोर होते हैं, उसको परागमन कहते हैं। आने जाने के लिए परागमन, गमन मतलब जाना, ठीक है, परागमन जिसमें एक से ज्यादा द्वार होते हैं। अंतस्थ मतलब क्या होता है कि ऐसा रूम जो तुरंत अंत हो जाता हो, जिसके अंदर में कोई द्वार नहीं हो, मतलब सिंगल गेट हो, उसको हम अंतस्थ कहते हैं। एक गेट, इसके अंदर में एक से अधिक गेट, ठीक है, आप ये मान के चलो। एक से अधिक गेट वाले क्या होते थे, जैसे मान लो घर बना तो घर के अंदर में एक से ज़्यादा गेट होगा, रूम बना तो रूम के अंदर में क्या होता है, नॉर्मली दो गेट दिए जाते थे कि एक साइड से निकल गए, एक साइड से घुस गए, ऐसे करके दो गेट होते थे। या एक गेट होता था जो कभी इमरजेंसी के अंदर में, आपातकाल स्थिति के अंदर में यूज़ करने के लिए तो दो गेट दिए जाते थे। तो जो दो गेट वाले रूम होते थे उसे परागमन कहते थे। जो अंतस्थ होता था उसको एक गेट वाला गेट होता था। वो अंतस्थ के अंदर में कौन आता है, तो जो सर शौचालय हो गए, स्नानागार हो गए, तो स्नानागार के अंदर में देखोगे जो स्विमिंग पूल हो गए, जहाँ पे नहाने की जगह बाथरूम हो गए, शौचालय हो गया, टॉयलेट हो गया, तो वहाँ पे आप देखोगे सिंगल गेट ही लगाया जाता है। उसका रीज़न क्या होता है, वो तो नॉर्मल सी बात है कि एक ही बंदा घुसेगा ना, ये थोड़ा ना कि दोनों साइड से लगा दिया गेट, ठीक है, एक तरफ से बंदा घुस के बैठा हुआ लैट्रिन करने के लिए, बाथरूम करने के लिए, जो भी व्हाटसएवर, और उधर से दूसरा बंदा भी घुस गया, ऐसा तो होगा नहीं ना। तो एक गेट लगाया जाता था जिसे अंतस्थ कहा जाता था, ठीक है, समझ में आता है।
घरेलू स्थिति के अंदर में जब हम देखते हैं तो सीढ़ियों की उपस्थिति हमें देखने के लिए मिलती है, सीढ़ियां बनाई जाती थी, एक से अधिक तल्ले का मकान बनाया जाता था, अलग अलग फ्लोर्स बनाए जाते थे, ठीक है। अधिकांश घरों के अंदर में एक एक स्नानागार बनाया जाता था। स्नानागार मतलब जहाँ पे नहाने की जगह हो, जहाँ पे स्विमिंग पूल जैसी स्थिति हो, उसको स्नानागार बोलते हैं, ठीक है। जिसकी नालियाँ जो थी सड़क की नालियों से जुड़ी होती थी, एक दूसरे पे समकोण को काटती थी, समकोण पे काटती थी और उन्हीं नालियों के जरिए पानी का निकास किया जाता था। पानी का जो निकास होता था वो हौद में जाकर विस्थापित होता था, गिरता था, ठीक है। तो ये क्या होता था, घरेलू स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं। जब हम बात करते हैं गैर घरेलू, गैर घरेलू स्ट्रक्चर क्या थे, गैर घरेलू किसे कहते हैं, तो गैर घरेलू के अंदर में क्या आता है कि ऐसे स्थान को मतलब दो नॉर्मली जो स्थानों को हम तो देख ही चुके हैं कि हड़प्पा के अंदर में दो भागों में बांटा गया, जिसमें घरेलू और गैर घरेलू आ गया। तो घरेलू के अंदर में तो मैंने बताई दी आपको ये चीज़ें आती हैं, पर जब हम गैर घरेलू की बात करते हैं तो वहाँ पे आता है दुर्ग में सार्वजनिक जो स्थापत्य थे, सार्वजनिक मतलब क्या कि किसी एक का अधिपत ना हो। अब मान लो मेरे घर का आंगन है तो उस पर क्या किसी और का अधिकार होगा क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि मेरा ना भाई, मैंने अपना पेपर करवाया घर का, तो मेरा अधिकार है। जब हम बात करते हैं अपने का, ठीक है, एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है तो उसको हम घरेलू के अंदर में काउंट करते हैं। जब गैर घरेलू की बात करते हैं तो मतलब क्या, सार्वजनिक स्थान की बात करते हैं। कोई भी पार्क हो गया, कोई भी रोड हो गया, वो क्या होगा, गैर घरेलू के अंदर में काउंट होगा, क्योंकि किसी भी, किसी का भी उस पर एक व्यक्ति का अधिपत नहीं होता, एक का अधिकार नहीं होता, ठीक है। तो इसमें क्या होता था कि मान लो कोई भी सार्वजनिक स्थान की हम बात करते हैं, चाहे स्नानागार हो, चाहे रोड हो, चाहे पार्क हो, ठीक है, वो सारा गैर घरेलू के अंदर में हम काउंट करते हैं। जो मतलब पिछ, पिछले शहर के अंदर में हम बात करते हैं, निचले शहर के अंदर में, सॉरी, निचले शहर के अंदर में जो हम घरेलू संरचनाओं की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे घरेलू के साथ साथ में जो गैर घरेलू स्ट्रक्चर भी हमें देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार, हड़प्पा के अनानागार जहाँ पे अन्न रखा जाता था, ठीक है, आदि क्या है, ये एग्जाम्पल है गैर घरेलू के, ठीक है। विशेषकृत कृतियों का केंद्र माना जाता है गैर घरेलू को, जो अलग अलग तरह का स्ट्रक्चर होता है उसका केंद्र के तौर पे देखा गया। दुर्ग की विशेषाकृत सार्वजनिक बड़े कार्य के पैमाने, बड़े कार्य बड़े पैमाने पर भंडारण सुविधाएं, ठीक है, ये गैर घरेलू के अंदर में काउंट किए जाते थे, ठीक है। हम जब बात करते हैं दुर्ग के अंदर में जो बड़ा किला था, दुर्ग के अंदर में बात करते हैं तो जो अन्नागार होता था, भंडार गृह होता था, उसको हम सार्वजनिक स्थान के तौर पे काउंट करते थे। धार्मिक स्थान होते हैं या धार्मिक अनुष्ठान की जो जगह होती है, ठीक है, उसको भी हम गैर घरेलू के अंदर में काउंट करते हैं। लोथल में, लोथल में जो नगर है वो दुर्ग है, ठीक है, जो नगर और दुर्ग का जो पूरा स्थिति है उसको भी हम गैर घरेलू के अंदर में काउंट करके चलते हैं। सड़क और गलियों की जो सार्वजनिक सड़क और गलियां जो होती है उसे सार्वजनिक के अंदर में काउंट किया जाता है, ठीक है, और गैर घरेलू के रूप में स्वीकार किया जाता है। सार्वजनिक मतलब क्या, जिसका सब पे अधिकार हो, जिसका सभी लोगों का अधिकार हो जिसपे, ठीक है, उसको हम सार्वजनिक कहते हैं या फिर गैर घरेलू के अंदर में उसको लेके चलते हैं। तो घरेलू मतलब जिसका एक व्यक्ति का अधिकार हो, प्रॉपर प्राइवेट प्रॉपर्टी हो, और गैर घरेलू मतलब क्या, जिसपे सार्वजनिक अधिकार हो, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी हो, ये मान के चलो आप, ठीक है, समझ में आता है। तो हमारा दूसरा क्वेश्चन भी यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। जब हम तीसरे क्वेश्चन की बात करते हैं तो तीसरे क्वेश्चन में आता है कि मध्यकाल में मंदिर नगरों की प्रमुख विशेषताएं का परीक्षण कीजिए। मंदिर नगर होते क्या है? तो देखो, मंदिर के आसपास का बनने वाला जो नगर होता है ना, या मंदिर के कारण से नगर का विकास होना, या नगर के कारण से मंदिर का विकास होना, तो उसे हम मंदिर नगर के तौर पर देखते हैं। पर दूसरा वाला जो पॉइंट मैंने बोला ना कि नगर के कारण से मंदिर का विकास होना, वो गलत हो जाता है, पर जबकि मंदिर के कारण से नगर का विकास होता है। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं आपको समझाने से पहले थोड़ा सा आपको एक एग्जांपल दे दूं। तो आप में से बहुत सारे व्यूवर्स जानते होंगे, व्यूवर्स बहुत सारे क्या ऑलमोस्ट सारे जानते होंगे कि राम मंदिर का निर्माण किया जा रहा है, राम मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। और इस गवर्नमेंट के शासनकाल में कई सारे मंदिरों को उत्थान किया गया है, जिसमें आप बात करो तो काशी विश्वनाथ हो गया, या फिर आप बात करो तो महाकालेश्वर हो गया, जो गजब लेवल पे मतलब बनाया गया, मतलब देखने में मजा आ जाए। मैं भी कभी गया नहीं, ठीक है, बट जाने की इच्छा बहुत है कि जाया जाए कभी ना कभी, ठीक है। तो उसके कारण से फ़ायदा क्या हुआ, तो मैंने ये देखा है, जब हम उसके बारे में पढ़ते हैं तो ये हमें समझ में आता है कि आसपास का जो क्षेत्र है, मंदिर का, मंदिर का जो क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा विकसित होता चला गया, ठीक है। गवर्नमेंट ने भी उस पर पैसा इन्वेस्ट किया और बहुत ज़्यादा टूरिज्म बढ़ गया, ठीक है। मंदिर से जो कलेक्शन है पैसे का वो बढ़ गया, गवर्नमेंट को उससे बेनिफिट होने लगा, आसपास के जो रहने वाले लोग हैं उनको बेनिफिट होने लगा, उनको रोजगार मिला। तो इस तरह करके क्या हुआ, बेनिफिट ही बेनिफिट वहाँ पे देखने के लिए मिलता है। उससे हम कह सकते हैं जैसे राम मंदिर बनता है अयोध्या के अंदर में बन गया, ठीक है, 2023-24 के अंदर में स्टार्ट हो जाएगा दर्शन। तो 2024 में जब स्टार्ट होगा ना, तो पूरा अयोध्या के आसपास का जो क्षेत्र होगा वो भी बहुत तेजी से बूस्ट होगा, बढ़ेगा, एकदम भागेगा तेजी से, पंप पंप करेगा। रीज़न क्या रहेगा कि राम मंदिर के कारण से लोग आएंगे देखने के लिए, वहाँ पे व्यापार का पूरा सोर्स बनेगा, ठीक है, वहाँ पे मार्केट लगेगी, तो जो भी आसपास के लोग हैं, जो वहाँ पे लोकल व्यापारी हैं, उनको बढ़ावा मिलेगा, ठीक है, उनको रोजगार मिलेगा, जिसके कारण से क्या होगा, आगे बढ़ेंगे। तो हम यहाँ पे बात करते हैं कि मध्यकाल में मंदिर नगर किस प्रकार के थे। देखो, जब मध्यकाल के मंदिर नगरों की बात करते हैं तो नगरों के उत्थान में मंदिरों का योगदान महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर नगर बन रहा है तो वहाँ पे मंदिरों का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। चंपक लक्ष्मी, ठीक है, चंपक लक्ष्मी की जब हम बात करते हैं तो वहां पे दो तरह के वो योगदान के थ्रू मंदिरों का निर्माण की बात करती है, जिसमें होता है ब्रह्मदेव और ठीक होता है देवदान। ब्रह्मदेव और देवदान। ब्रह्मदेव क्या होता है, ब्रह्मदेव मतलब क्या होता है, ब्राह्मणों को दिया गया दान, ऐसा दान जो ब्राह्मणों को दिया गया। आपने कोई मनोकामना करी, भैया मेरे बच्चे का ये नौकरी लगेगा, मैं इसको ये दान दूंगी, इसको जमीन दूंगी, इसको ये दूंगी, ठीक है, ऐसा आप बोल देते हैं, ठीक है। तो वो जो दान होता है उसे ब्रह्म दान दिए कहा जाता है। और देवदान मतलब क्या, देवता के नाम पर दिया गया दान, दिव्य दान के तौर पे माना जाता था, देवता द्वारा या देव देवता के लिए दिया गया दान, ठीक है, देवदान। तो इस तरह के दो दानों के थ्रू मंदिरों का निर्माण होता था। मैं जिस गली में रहता हूँ दिल्ली के अंदर में, बुराड़ी के दिल्ली, वहाँ पे एक मंदिर है। वो मंदिर का निर्माण कैसे हुआ, तो एक बहुत बड़ा खेत वाला मालिक था, उसने क्या किया, एक गाय को मार दिया। गाय को मारने के बाद उसको लगा कि यार कुछ पुण्य करना चाहिए, तो उसने क्या किया, एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा बोला कि इसमें मंदिर बना लो, तो उसमें मंदिर बन गया। तो किस तरह से वो दान हुआ, किस तरह से मंदिर बना, ठीक है, तो वो ब्रह्मदान या देवदान के अंदर में हम उसको काउंट करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हम बात करते हैं मंदिरों के संसाधन के बड़े और व्यापार के शिल्प का विकास हुआ। मंदिर जब विकास होता है तो वहाँ पे क्या होगा भाई, शिल्प का विकास होगा, व्यापार का विकास होगा, बड़े व्यापारी लोग आएंगे तो व्यापार का विकसित किया जाएगा। साथ साथ में क्या आता है कि कई मंदिर नगरों की स्थापना व्यापक संचार नेटवर्क के थ्रू भी होता है। अब देखो मंदिर बनने से क्या होता है, आसपास का जो संचार नेटवर्क है वो भी बढ़ जाता है भाई, विकास करता है, संचार नेटवर्क भी बढ़ता है, ठीक है। मंदिर नगर के लिए भक्ति निर्माण की प्रेरित करता है। मंदिर नगर बनने से क्या होता है कि लोग भक्ति के लिए प्रेरित होते हैं। अब हमारे घर के पास में मंदिर है, सुबह शाम भजन हो रहा है, जब दिल करता है चलो भैया राम राम बोल देने का, ठीक है, तो जय जय श्री राम ऐसा बोल देते हैं, जय जय श्री राधे राधे ऐसा बोल देते हैं, तो क्या वो भक्ति का भी प्रचार प्रसार बढ़ रहा है, तो ये भी कहा जाता है। अब देखो अयोध्या में जो बंदा रह रहा है वो कभी ना कभी भूला भटका तो पहुंचेगा ना, भैया इतना बड़ा मंदिर बना है, भव्य मंदिर बना है, चलो एक बार दर्शन करके आते हैं, ठीक है, हम भले ही दूर है, हम नहीं जा पाए पर वो तो जाएगा ना। तो क्या होता है कि उससे धार्मिक प्रचार प्रसार का भी बढ़ोतरी होता है, ठीक है, भक्ति निर्माण की बढ़ोतरी होती है, ये भी देखा जाता है, ठीक है। नगरों के विकास पर धार्मिक प्रकृति का अत्यधिक प्रभाव देखने के लिए मिलता है। नगर विकास करे तो उस पर धार्मिक प्रभाव देखने के लिए मिलता है। समुद्रिक व्यापार ने भी दक्षिण भारत के अंदर में संगम काल के अंदर में नगरीयकरण का विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब देखो जब समुद्री व्यापार किया जा रहा था संगम काल के टाइम पीरियड पे, तो उसने नगर का विकास करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, जिसमें चेर चोर पांड्यन राजवंशों की सक्रिय योगदान माना जाता है और इन्हीं राजवंशों के द्वारा में दक्षिण भारत के अंदर में सबसे ज्यादा मंदिरों का निर्माण किया गया। ग्रामीण जो नगरीय और ग्रामीण क्षेत्रों की जब हम बात करते हैं तो वहाँ पे मंदिर की जो प्रमुख विशेषताएं सामने आती है, प्रमुख इंपॉर्टेंस सामने आती है कि क्या इंपॉर्टेंस रही है ग्रामीण और नगरीय क्षेत्रों के अंदर में। कृषिगत आंतरिक भूभाग के लिए भी सृजित किया जाता था मंदिर को, जो मंदिर को होता था कृषिगत आंतरिक भूभाग के लिए। रक्षा संसाधन भी नगरों का विकास का सहायता सहायक होता था, ठीक है, किस तरह से हम रक्षा चीज़ों के लिए भी मंदिरों का उपयोग किया करते थे। मंदिर के समान मठों का भी नगरों का विकास करने में बहुत ही योगदान रहा। अब देखो कोई भी मंदिर बनता है तो उसके आसपास में मठों का निर्माण किया गया जिससे बच्चे भी शिक्षित होते हैं। अब तो धीरे धीरे खत्म होता चला गया, बट उनसे बच्चे भी शिक्षित हो रहे तो वो भी एक बेनिफिट का काम करता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे मंदिर का क्या बेनिफिट एक नगर के लिए वो आप यहाँ पे बता सकते हो और यहाँ पे आपका क्वेश्चन एंड हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, जहाँ पे हम बात करते हैं दक्कन में प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्र की प्रमुख विशेषता बताइए। जो स्टार्टिंग का जो नगरीय केंद्र था, ठीक है, ऐतिहासिक नगरीय केंद्र, उसके बारे में बताना है कि वो किस प्रकार के थे। जब हम उसके बारे में बात करते हैं तो शहरी बस्तियां बहुत पहले से ही स्टार्टिंग से विद्यमान थी। मतलब ऐसा नहीं था कि भैया नया नया बना, दक्कन में ऐसा नहीं था कि बना दिया गया आज ही बनाया, आज ही हमने पिलर उलर हटाया, आज ही बल्ली पट्टा हटाया, ऐसा था नहीं, सॉरी।
जो शहरी बस्तियां थी वो पहले से विद्यमान थी, ये माना जाता था। अभिलेखों के अंदर में कई तरह के वर्डों का, शब्दों का जिक्र है, जिसके थ्रू हम मान के चलते हैं कि जो दक्कन के अंदर में जो प्रारंभिक ऐतिहासिक नगर की हम बात करते हैं, नगरीय केंद्र के केंद्रों की बात करते हैं, तो बहुत पहले से था। किस तरह के अभिलेखों के अंदर में वर्ड यूज़ किए गए हैं, तो मंडीपिका के यूज़ किया गया है, पेठा का पेठ यूज़ किया गया है, पेठा यूज़ किया गया है, नगरम यूज़ किया गया है, शुल्क यूज़ किया गया है, जिसका मतलब हम ये मान के चलते हैं कि यहाँ पर नगर व्यवस्था पहले भी रही होगी। ठीक है, आज हम आईफोन यूज़ कर रहे हैं तो आईफोन वर्ड बना कैसे, क्योंकि वो चीज़ है हमारे सामने में, अगर वो चीज़ होते ही नहीं तो बनता कैसे। ठीक है, तो उसके कारण से हम मान के चलते कि अगर अभिलेखों के अंदर में ये चीज़ें यूज़ किया जा रहा है, वर्ड यूज़ कर रहा है कि घर, मकान, नगर, नगर यूज़ कर रहा है तो मतलब नगरीय व्यवस्था उसने देखी होगी ना, उसकी कल्पना करी होगी उसने ना, इसके कारण से वो यूज़ कर रहा है, तो हम यहाँ पे ये भी मानकर चलते हैं। छोटे और बड़े केंद्रों की संख्या में मतलब धीरे धीरे बढ़ोतरी हो रही थी। कस्बों में स्थायी बाजार की स्थापना की जाती थी। पेठ बाजार, पेठ मतलब क्या, सप्ताह के अंदर में साप्ताहिक बाजार वाला नगर होता था। ठीक है, जो पेठ होता था क्या होता था, साप्ताहिक बाजार वाला नगर, नहर नगर होता था। पेठ क्या होता था, एक तरह से नगर को हम डिफाइन करते हैं कि जो पेठ नगर होते थे वहाँ पे साप्ताहिक बाजार लगते थे, जो बाजार लगते थे वीक में एक दिन लगता था। ठीक है, उसके बाद हम कहते हैं पहाड़ी, पहाड़ी किले, मैदान क्षेत्र, किले, मैदानी क्षेत्र और समुद्री किले के निर्माण हमें देखने के लिए मिलते हैं। पहाड़ी किला मतलब जो पहाड़ पर बना हुआ, ठीक है, मैदानी किला जो मैदान में बना हुआ, और समुद्री किला जो समुद्र के आसपास बना हुआ, इस तरह के किलों का भी निर्माण हमें दक्कन के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है। सभी जगह नगरों का विकास हुआ, ठीक है, समान विकास देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे जब हम बात करते हैं दक्कन के नगरीय प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों की जब हम बात करते हैं तो दो जगहों को हम काउंट करके चलते हैं। दो जगह कौन कौन से होते हैं, तो एक आ जाता है हमारा गोलकुंडा, ठीक है, गोलकुंडा, ठीक है, गोलकुंडा आप नाम याद रखना क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर में आप दोनों जगहों को ही डिफाइन करके लिखने वाले हो। ठीक है, एक होता है गोलकुंडा, दूसरा क्या आ जाता है हमारा बीजापुर, ठीक है, बीजापुर। जब भी ये क्वेश्चन आए कि दक्कन के नगरीय व्यवस्था को बताइए, नगरीय केंद्रों को बताइए, तो हम दक्कन के अंदर में दो चीज़ों को इंपॉर्टेंस लेके चलते हैं। एक तो गोलकुंडा हो गया हमारा और एक दूसरा हो जाता है बीजापुर। और स्टार्टिंग में जो मैंने बताया वो बेस हो जाता है हमारे क्वेश्चन का, और दूसरे बाद में हमारा गोलकुंडा और बीजापुर को हम समझाते हैं। जब हम गोलकुंडा की बात करते हैं तो चारों तरफ से चार दीवारी से घिरा हुआ था। ठीक है, चार दीवारी के घिरे होने के साथ साथ क्या होता था कि ये जो दीवार होती थी प्राकृतिक चट्टानों से बनाई होती थी। दीवारों द्वारा एक बड़े क्षेत्र को घेरा जाता था, एक बड़े क्षेत्र को कवर किया जाता था। साथ साथ में हम यहाँ पे ये देखते हैं कि पानी दूर से लाने के लिए तकनीकों का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, पानी की व्यवस्था को मेंटेन करने के लिए तकनीक का उपयोग किया जाता था। किले के भीतर भी शस्त्रागार और अस्तबल बनाए जाते थे। किले के अंदर में भी अभी कर कभी बाहर से हमला होता ऐसा ना हो कि भैया हथियार तो बाहर ही छूट गया, अब कैसे हम लड़ाई करें, तो इसकी जैसी स्थिति ना हो, उसके लिए क्या होता था, किले के अंदर में भी इस शस्त्रागार और अस्तबल जैसी चीज़ें बनाई जाती थी। ठीक है, समझ में आता है। बीजापुर की जब हम बात करते हैं तो एक पुराना शहर के तौर पे बीजापुर को जाना गया, पुराने शहर के तौर पे बीजापुर विकसित हुआ और साथ साथ में मैदानी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा था। प्राचीरों से घिरा हुआ था, चारों तरफ चार दीवारी थी। प्राचीरों के अंदर किला देखा जा सकता है। सबसे बड़ा गोल गुंबद बीजापुर के अंदर में हमें देखने के लिए मिलता है। पानी की आपूर्ति के लिए, ठीक है, बड़े बड़े टैंकों का उपयोग किया जाता था, बड़े बड़े टैंकों में पानी को स्टोर किया जाता था। नया बाजार का विस्तार किया गया, नए जो बाजार बनते थे उसका धीरे धीरे विस्तार करने पे जोर दिया गया। तो इस तरीके से हम यहाँ पे बीजापुर को समझते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगले Question Paper की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन को हम देखते हैं और समझते हैं अगले क्वेश्चन के अंदर में हमारा क्या आने वाला है। तो सेवन सिक्स क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो सिक्स क्वेश्चन हमारा कहता है कि मुगल प्रमुख नगर शक्ति तथा सत्ता के केंद्र थे। जो मुगल थे वो कहते हैं प्रमुख नगर और शक्ति तथा सत्ता के केंद्र थे। इस कथन के संदर्भ में मुगल प्रमुख नगर की विशेषताओं का परीक्षण कीजिए। जो मुगल के प्रमुख नगर थे उनका हमें विशेषता बताना है कि क्या विशेषता हो बताना है हमें कि वो प्रमुख नगर जो भी थे उनके शक्ति तथा सत्ता के केंद्र थे, ठीक है, power of centre of power के केंद्र थे, वो हमें यहाँ पे डिफाइन करना है, उसका एक एक्सप्लेनेशन देना है, ठीक है। यहाँ पे आप क्या बता सकते हो, जैसे जो मुगल की हम बात करते हैं तो मुगल जो शहर थे वो शक्ति के केंद्र के तौर पे माने जाते थे, ठीक है, शक्ति के केंद्र पे। इसका रीजन क्या होता था, जो किंग होता था, जो बादशाह होता था वो सबसे ऊपर होता था, ठीक है, जो बादशाह होता था वो सबसे ऊपर यहाँ पे माना जाता था, जिसके कारण से उसको शक्ति का केंद्र देखा जाता था कि भैया जो राजा ने बोल दिया वो एप्लीकेबल होगा हर जगह पे, और उसके पूरे राज्य के अंदर में, पूरे सीमा के अंदर में राजा का हुक्म को सर्वमान्य माना जाता था। अकबर द्वारा कई तरह के किलों का निर्माण किया गया, जो किले होते थे उसका निर्माण किया गया। मुगल राजधानियां नगर भव्यता, शक्ति और नाटकीय अभिव्यक्ति के द्वारा जाना जाता है। मुगल के जितने भी शासक आते हैं वो हर जगह अलग अलग तरह की वहाँ पे देखोगे तो आप चीज़ों का निर्माण किया गया, किलों का निर्माण, स्मारक का निर्माण किया गया, जिसके कारण से हम उनको जानते हैं, ठीक है। मुगल राजधानियां नगर भव्यता और शक्ति के नाटकीय अभिव्यक्ति को दिखाता है। शाहजहानाबाद की जामा मस्जिद को सबसे श्रेष्ठ के तौर पे बनाने की कोशिश की गई थी। शाहजहानाबाद होता क्या है भाई, किसको का, चलो यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में पुट करूंगा कि शाहजहानाबाद किसे कहा जाता है। शाहजहानाबाद का आज का नया नाम क्या क्या है? शाहजहानाबाद जो पुराना नाम था किसी शहर का, उसको आज हम किस नाम से जानते हैं, आप कमेंट करके बताइए। देखते हैं कितने व्यूवर्स को इसका नाम पता है, नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं है, पर पता करना जरूरी है, क्योंकि जब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कि शाहजहानाबाद के अंदर में एक मस्जिद बनाई गई और उस मस्जिद का टारगेट ये रखा गया कि ये भारत की सबसे श्रेष्ठ मस्जिद बनाई जाए, उसको बनाने की कोशिश की गई। तो सबसे श्रेष्ठ बनने के लिए भाई शाहजहानाबाद है कहाँ पर, ये आपको जानना जरूरी है, ठीक है। तो इसका कमेंट करके बताइएगा। शाही महल के अंदर में शाही दर्शन दरगाह, जहाँ पे लोग देखा जा सके, लोगों को देखा जा सके, उसका निर्माण किया गया। इन कस्बों के अंदर में विकास के लिए गांव का निर्माण किया गया, अलग अलग गांव बनाए जाने लगे, ठीक है, गांव को विकास किया जाने लगा। यूरोपीय यात्रियों द्वारा मुगल शहर के जो गांव होते थे उनका समूहों द्वारा विकसित शहर और शाही शहर के अंदर में विकसित किया गया, ठीक है। दो तरह के शहर के अंदर में विकसित किया मुगलों के गांव को, एक होता था विकसित शहर और दूसरा होता था शाही शहर। शाही शहर मतलब क्या, जहां पर किंग के लोग रहते थे, ठीक है, जहाँ पे किंग के लोग रहते थे उसको हम शाही शहर के तौर पे देखते हैं, ठीक है। ये शहर किस तरह के होते थे, तो गतिशील शहर के तौर पे माने जाते थे। ये क्या है, गतिशील शहर है। दूसरा क्या होता था, नगरीय परिदृश्य के तौर पे यहाँ पे देखा जाता था कि भैया ये क्या है, नगरीय परिदृश्य हैंगे। नगरीय परिदृश्य मतलब क्या, नगर का दृश्य किस प्रकार से होता है, नगर का स्ट्रक्चर कैसे बना है, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं।
तीसरा यहाँ पे हम क्या मान के चलते हैं कि ये योजनाबद्ध तरीके से नगरों का निर्माण किया गया। चौथा मान के चलते हैं किलाबंदी का उपयोग किया गया सुरक्षा की दृष्टि से। पांचवा हम यहाँ पे मान के चलते हैं यहाँ पे चौक जैसी जो जो चौराहा होता है, चौक होता है, उसका निर्माण किया गया, जिससे वहाँ पे नगरों को किस तरह से बनाया गया, स्ट्रक्चर को किस तरह से दिखाया गया, वो हम समझ सके, नगरीय व्यवस्था को समझ सके, इसलिए चौकों का निर्माण किया गया। धार्मिक स्थल का ऊपर जोर दिया गया, अलग अलग तरह के धार्मिक स्थल का निर्माण किया गया, जिससे हमें समझ में आता है कि कितना इंपॉर्टेंस धार्मिक स्थल उस टाइम पे रहती होंगी। सराय का निर्माण किया गया। सराय क्या होता है? तो सराय मतलब एक तरह से रहने की जगह, जो होटल होते हैं उसको हम सराय बोलते हैं। तो सराय का निर्माण किया गया। सराय का निर्माण बेसिकली किसके लिए करवाया गया था? तो जो दूर दरस्त वाले व्यापारी होते थे, जो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, तो उनके लिए सराय का निर्माण कराया गया। नगर और उद्यान का निर्माण। नगर और उद्यान का निर्माण क्या होता है? नगर मतलब किस तरह से नगर का विकास करना, उसके ऊपर जोर देना, और उद्यान मतलब क्या, कहाँ पर अनाज रखना है, कहाँ पर भंडार गृह बनाना है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के अंदर में भी मुगलों के द्वारा फोकस किया गया। इसके कारण से हम मुगल की जो नगर व्यवस्था है उसको शक्ति तथा सत्ता के केंद्र के तौर पे देखते हैं। यहाँ पे आप ये आंसर लिख सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हमारा अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवन। जब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का, तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि नवाबों के अधीन लखनऊ शहर के अंदर में जो उदय और विकास हुआ उसकी आलोचनात्मक परीक्षण करना है कि भैया लखनऊ शहर का किस तरह से विकास हो रहा था, क्या हो रहा था, ठीक है, उसके बारे में हमें बताना है। जब हम लखनऊ की बात करते हैं तो लखनऊ क्या है, अवध की प्रांतीय राजधानी के तौर पे जानी जाती है, ठीक है। अवध की अवध अवध की प्रांतीय राजधानी के तौर पे लखनऊ को जानी जाती है। आज भी यूपी की राजधानी के तौर पे लखनऊ को जाना जाता है। यहाँ पे सिया नवाब के द्वारा, सिया नवाब कौन से होते हैं, ठीक है, जैसे मुसलमान दो तरह के होते हैं, सिया सुन्नी, तो सिया नवाबों ने सत्रह सौ पिछहत्तर से, ठीक है, सत्रह सौ पिछहत्तर से राज करना स्टार्ट किया और अठारह सौ छप्पन तक लखनऊ के अंदर में राज करते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद यहाँ पे लखनऊ का सत्ता परिवर्तन होता है, ठीक है। यहाँ पे लखनऊ के अंदर में जब आप बात करते हो कि सत्रह सौ पिछहत्तर से लेकर अठारह सौ छप्पन तक यहाँ पे राज किए, तो हमें ये भी देखने के लिए मिलता है कि किस तरह का कलात्मक शैली है, किस तरह से कलात्मक शैली का विकास होता है, साहित्यिक स्थिति को हमें जानकारी मिलती है, अनुकरणीय लखनवी तहजीब, ठीक है, लखनऊ की तहजीब किस तरह का है, इज्जत किस तरह की, बोली किस प्रकार का है, ये हमें समझ में आता है, ठीक है। आदर्श नवाब की जो शासन की पर्याप्त व्यवस्था किस प्रकार का था, किस तरह से हम एक आदर्श शासक बन सकते हैं, किस तरह से हम आदर्श नवाबों के द्वारा शासन किया जाता था, ये हमें समझ में आता है। नवाबी शासन फारसी यूरोपीय प्रभावों के मिश्रण की विरासत मानी जाती है। जो नवाबी शासन था, जो नवाबों द्वारा शासन किया जाता था, वो किसकी विरासत मान के चलते हैं कि फारसी जो लोग थे उन्होंने कैसे विरासत किया उनसे सीखा, यूरोपीय लोग कैसे विरासत करते थे उससे सीखा, ठीक है। तो यहाँ पे हम नवाबों के शासन को फारसी और यूरोपीय से कंपेयर करते हैं, उनके प्रभावों से कंपेयर करके चलते हैं। लखनऊ की जो उत्पत्ति वो दो पहाड़ियों के बीच गुजरती हुई दो पहाड़ियों के बीच माना जाता है, जहाँ पे गोमती नदी के तट के किनारे में जो पूरा शहर है उसको हम लखनऊ के नाम से जानते हैं। लखनऊ दक्षिण गोंडा और उत्तर के उत्तर में अयोध्या के मध्य निकट है। ठीक है, अयोध्या शहर जिसके बारे में भी हम ऊपर बात कर रहे थे, अयोध्या और गोंडा के बीच में लखनऊ शहर हमारा पड़ता है। लखनऊ शब्द की शब्द की जो उत्पत्ति है वो दशरथ दशरथ के पुत्र, जो रामायण के अंदर में दशरथ जी हैं, दशरथ के पुत्र लक्ष्मण से माना जाता है। ठीक है, जिसको हम लखनऊ का जो आज का आप देखोगे कई जगह पे नाम उठाया जाता है कि लखनऊ का नाम चेंज करने की जरूरत है, तो उसको लखनऊ शब्द का जो उत्पत्ति है दशरथ से माना जाता है, लक्ष्मण से माना जाता है, जिसके कारण से इसे लक्ष्मण लक्ष्मणपुर, लखनपुर अलग अलग नामों से इसको जाना जाता है। और धीरे धीरे इसकी पैरवी की जा रही है कि लखनऊ का किस तरह से नाम चेंज किया जा सकता है। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट की जब मैं बात करता हूँ, क्वेश्चन नंबर एट क्या आता है, नहर कॉलोनियाँ। ठीक है, जो नहर कॉलोनियाँ होती थी, नहर के आसपास की जो कॉलोनी बनाई जाती थी, उनका उदय किस प्रकार से हुआ वो हमें बताना है, उसका क्या प्रभाव पड़ा और उदय का प्रभाव क्या पड़ा और किस प्रकार से नगरीय परिदृश्य को उसने बदला। ठीक है, इसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। ठीक है, जब हम यहाँ पे बात करते हैं नहर नहर कॉलोनियों की बात करते हैं, तो क्या यहाँ पे क्या आता है कि ब्रिटिश सरकार ने जो नहर और बांधों की सिंचाई के ऊपर में जोर दिया। ठीक है, ब्रिटिश सरकार ने समझा कि नहरों का उपयोग कितना ज़्यादा ज़रूरी है। जिस तरह से मैंने ये बताया आपको कि अगर एक मंदिर है आपके घर के आसपास में, ठीक है, एक मंदिर है आपके घर के आसपास में, तो क्या होता है कि वहाँ पे विकास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, इस तरह से हम मान के चलते कि भैया वहाँ पे विकास हो रहा है, ये हम मान के चलते अगर आपके घर के आसपास में मंदिर है तो। ठीक है, पर वहीं पर उसी तरीके से सेम सिमिलर कंडीशन के अंदर में अगर आपके घर के आसपास में आज से 20 साल, 50 साल, 100, 500 साल पहले अगर नदी है या नहर है तो भी आप मान के चलो आपका घर का विकास हो रहा है, बहुत तेज़ी से विकास हो रहा है। नहर होने के कारण से क्या होता था कि लोग सिंचाई व्यवस्था के लिए उसके आसपास में निर्भर होते थे, वहाँ पे विकास होने की संभावना बढ़ जाती थी। आज भी आप कोई प्लॉट खरीदने जाओगे तो आप नॉर्मली क्या फोकस करते हो कि भैया रोड चौड़ा होना चाहिए, रोड बड़ा होना चाहिए इधर का, हमारा घर कोशिश करके एल टाइप पे दिलवा दो, एल टाइप वाला मस्त होता है, एकदम चारों तरफ का ज़मीन यूज़ कर सकते हैं, मस्त मज़ा आ जाता है। तो क्या होता है उसका प्रभाव कैसे पड़ रहा है, नगर का, मंदिर का, किसी भी तरह का प्रभाव किस तरह का पड़ रहा है, तो जो नहर के आसपास के घर थे ना उसको हम नहर कॉलोनियों के तौर पे जानते हैं। इसका उदय होने का मेन रीज़न क्या होता है कि जैसे मान लो नहर का निर्माण करवाया गया, ठीक है, किसी राजा के द्वारा, किसी अंग्रेज के द्वारा एक नहर का निर्माण करवाया गया, तो नहर निर्माण करने के लिए आसपास में बस्तियां बनना शुरू हो जाती है कि भैया ये नहर बन रहा है, ठीक है, इस तरह से बस्तियां बनते चली गई और इसी बस्तियां बनने के कारण से नहर का निर्माण, मतलब जो नहर कॉलोनी होती है उनका निर्माण किया जाता है। अभी देखोगे जैसे बुराड़ी के अंदर में जहाँ पे मैं रहता हूँ, तो बुराड़ी डिपो पूरा मेट्रो का एक यार्ड है जहाँ पे मेट्रो खड़ी होती है।
उसके पास में ही मेट्रो का पूरा अपार्टमेंट बनाया गया, बहुत बड़े बड़े मंजिल हाई राइज बिल्डिंग्स बनाई गई हैं, ठीक है, जो मेट्रो के लोगों को दी गई है। तो हम एक तरह से मेट्रो शहर के तौर पे उसको डिफाइन करते हैं। यहाँ पर ऑटो पकड़ोगे तो बोलोगे मेट्रो वाले अपार्टमेंट के पास उतार दे, तो वहाँ पे उतार देता है, ठीक है। तो कैसे हुआ, जो उसके आसपास का शहर, मेट्रो के आसपास का शहर क्या बना, मेट्रो शहर बना। तो उसी तरह से नहर के आसपास का जो शहर था, नहर कॉलोनियों के तौर पर विकसित हुआ, ठीक है। इसका मेन क्या होता था, किस तरह से हम सिंचाई कर रहे हैं, किस तरह से हम डिपेंडेंसी बढ़ती जा रही सिंचाई के ऊपर में, इसको यहाँ पे डिफाइन करता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि मध्यकालीन प्रतिनिधित्व धार्मिक केंद्रों के रूप में जो पंढरपुर है, पंढरपुर, उसका विकास किस प्रकार से हुआ, किस तरह से विकसित हुआ पंढरपुर, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। जब हम बात करते हैं पंढरपुर के बारे में, तो जो पंढरपुर है महाराष्ट्र के सोलपुर के निकट भीमा गांव में माना जाता है, भीमा भीमा नदी के पास में यहाँ पे हम उसको लेके चलते देखते हैं। ये पश्चिमी तट, भीमा नदी के पश्चिमी तट पर स्थित है, ठीक है, जिसको भीमा या चंद्रभागा भी कहा जाता है, चंद्रभागा नदी के संगम स्थल को माना जाता है। इस शहर के अंदर में, ठीक है, अगर इस शहर की हम बात करते हैं तो अहमदनगर, पूना, बीजापुर और सोलापुर जो के मार्ग है वो शामिल है, उनके मार्गों से जुड़ा हुआ है, ठीक है, पंढरपुर। ठीक है, पंढरपुर किन मार्गों से जुड़ा हुआ है, तो अहमदनगर, बीजा, पूना, बीजापुर और सोलापुर की जो मुख्य मार्ग है, जो प्रमुख इंपॉर्टेंस रास्ते हैं, उससे ये पंढरपुर जुड़ा हुआ है। आसपास का जो क्षेत्र है वो उपजाऊ क्षेत्र के तौर पे जाना जाता है कि ये उपजाऊ क्षेत्र है। साथ साथ में हम यहाँ पे ये मान के चलते हैं कि कपास और मोटा अनाज के लिए पैदावार के लिए अच्छी स्थिति है यहाँ पर, अच्छी पैदावार होती है। भक्ति परंपराओं से जुड़ा हुआ शहर के तौर पे इसको जाना जाता है। महाराष्ट्र के कुल देवता होने के गौरव इसे प्राप्त है, ठीक है। शहर का मुख्य देवता विट्ठल या विट्ठलवा के माना जाता है, ठीक है। महाराष्ट्र के अंदर में एक देवता को पूजा जाता है जिसे विट्ठल कहा जाता है, विट्ठल बाबा, ठीक है, विट्ठलवा के नाम पे जाना जाता है उसे, ठीक है। आप गूगल कर सकते हो विट्ठल बा कौन से। मुझे एक सीरियल की याद आ गई जिसके अंदर में एक मराठी करेक्टर होती है जो विट्ठल बा कहते हैं कि विट्ठल बाबा देख रहे हैं सब कुछ, विट्ठल बा कर देंगे, तो उस तरह का कुछ भगवान होते हैं, आप उनको स्टडी कर सकते हो, मुझे उसके बारे में जानकारी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कई तरह की पुस्तकों के थ्रू भी हमें जानकारी मिलती है कि किस तरह का चीज़ें रही हैं, किस तरह का जो वहाँ पे धार्मिक विकास हुआ, किस तरह का जो एक शहर के अंदर में, गांव, छोटे से गांव के अंदर में बारवरी मत के केंद्रों के रूप में विकास हुआ। तेरहवीं शताब्दी के अंदर में ज्ञानदेव ने अधिक, बहुत अधिक योगदान दिया और पंढरपुर हमेशा बाहरी आक्रमणों का शिकार होता रहा। जो भी शहर ज़्यादा विकसित होता है, ज़्यादा तरक्की करता है, वो हमेशा बाहरी आक्रमणों का शिकार होता है। जहाँ पे मंदिर विकसित हुआ वहाँ पे बाहरी आक्रमण होना तय है, ये माना गया। तो दोस्तों यहाँ पर ये Question Paper एंड होता है। यहाँ पे मैंने दो क्वेश्चन को छोड़ा है, क्वेश्चन नंबर टेन और क्वेश्चन नंबर फाइव। ये दोनों क्या होता है, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जो आप खुद भी कर सकते हो, छोटा सा ढूंढ डाल कर अच्छे से इजीली से कर सकते हो। मुझे टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन पसंद है नहीं, तो वहाँ पे हर Question Paper के अंदर मैं ये ड्रॉप करने वाला हूँ, आपको खुद भी स्टडी करने की ज़रूरत यहाँ पे रहने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने mhi 10 के कई सारे Question Paper सॉल्व कर चुके हैं। आपको मैं एक सजेशन यही दूंगा कि आप Ma History के अंदर में अगर अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, अच्छे नंबर बूस्ट करना चाहते हैं, तो आप अपनी तैयारी अभी से करें। एक महीना बाकी है। The E nub के मेंबरशिप को जरूर लें। The E nub के मेंबरशिप लेने के बाद क्या होगा कि आप The e nub के सारे वीडियोस को एक्सेस कर पाओगे और अच्छे नंबर लाने के लिए लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस को जरूर देखें, जिससे आपका बेनिफिट बहुत ज़्यादा हो सकता है। मेंबरशिप कितने की लेनी है तो फिफ्टी नाइन रुपीज़ की आप डायरेक्टली मेंबरशिप ले सकते हो, ठीक है। अगर कोई डाउट होता है, कुछ कंफ्यूजन होता है तो आप डायरेक्टली मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन के अंदर में और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से भी डायरेक्टली Join कर सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक चाहिए तो कमेंट कीजिए, मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी डायरेक्टली मुझे Join कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अपना वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.